चलिए इंस्टेंट फटाफट बेसन की बर्फी बनाने के लिए एक जो है माप हम सेट कर लेंगे। यही यही कप से हम सब सामान लेंगे। तो एक कप अभी मैंने यहाँ बेसन ले लिया है और गैस को मीडियम टू लो रखा हुआ है और इसको हल्का सा खुशबू आने तक रोस्ट कर लेते हैं। चलिए सिर्फ दो से ढाई मिनट में इसमें खुशबू आना शुरू हो चुकी है। तो आधा कप ये प्योर देसी घी मैंने लिया है, ये इसमें डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि कम ज़्यादा ना हो। थोड़ा ज़्यादा घी ले लिया है और इसको लगातार चलाते रहेंगे। गैस को बिल्कुल मीडियम टू स्लो रखेंगे। थोड़ा इलायची का पाउडर डाल देंगे और फिर वापस चलाते रहेंगे। दो बड़ा चम्मच ये बारीक सूजी डालेंगे और आपको कितना मीठा खाना है उस हिसाब से लेना है। यहाँ मैं वन थर्ड कप जो है पिसी हुई चीनी ले रहा हूँ, पाउडर शुगर, और आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है आपको। तो मैंने यहाँ एक कप जो है बेसन लिया था और आधा कप लिया था मैंने घी, उसमें से भी थोड़ा बच गया है। और दो चम्मच मैंने सूजी मिलाई है इसमें और हाफ कप से थोड़ा कम मैंने पाउडर शुगर लिया है। और इसका गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए कुक करना है। ये मीडियम टू स्लो फ्लेम पे लगभग सत्रह से अठारह मिनट मैंने जो है बेसन को एकदम लगातार कंटिन्यू चलाया है, बीच में एक मिनट भी छोड़ा नहीं है। तो ऑलमोस्ट कलर हमारा गोल्डन ब्राउन आ चुका है, अच्छा कलर आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, एक ट्रे में थोड़ा घी लगा लेंगे, ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पे मैंने बिल्कुल ये वाला एक कप बेसन लिया था, इसे आधा कप मैंने घी लिया है और जो है चीनी शुगर पाउडर आपको अकॉर्डिंग टू टेस्ट लेना है। आप आ, जितना चाहे उतना इसमें डाल सकते हैं, एक कप भी यहाँ डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है। तो मैंने दो चम्मच इलायची का पाउडर डाल दिया था इसमें, और जितना बेसन लिया है उतना आप बुरा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे गैस कर देंगे बंद, इसको नीचे उतार के प्लेट में ले लेंगे।
चलिए अच्छे से लगाने के बाद अब इसमें हम पिस्ता लगा देंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें जो आपकी मनपसंद, आपकी चॉइस है वो डाल सकते हैं। थोड़ा सा काजू, बादाम, और ये बादाम से भी अच्छे से गार्निश कर लेंगे हम। गार्निशिंग करने के बाद इसको आधा घंटा घंटा हम बिल्कुल ठंडा करेंगे। उसके बाद दो घंटा फ्रिज में रख देंगे ताकि बर्फी जो है हमारी अच्छे से जम जाए। आइए, दो घंटा फ्रिज में रखने के बाद बर्फी एकदम हमारी सेट है, तो इसके पीस कर लेंगे। ये देखिए हमारी बर्फी, और ये बर्फी का टेक्सचर देखिए, हलवाई भी फेल है इसके आगे, और इतनी स्मूथ है कि मुंह में जाते ही घुल जाएगी। टेक्सचर्स देखिए, लुकिंग देखिए, एकदम परफेक्ट हमारी बर्फी है और बहुत आसानी से बन गई है। तैयार है हमारी बेसन की बर्फी।